बॉलीवुड की मशहूर सिंगर alka yagnik कानों से जुड़ी हुई एक गंभीर बीमारी से जूझ रही हैं, जिसमें उन्हें सुनाई देना बंद हो गया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर खुद एक पोस्ट करके इसकी जानकारी दी है। alka yagnik की इस बीमारी के ठीक होने का दावा कर रहे हैं लखनऊ के मशहूर ENT surgeon Pankaj Srivastava.
जी नमस्कार, मैं Dr. Pankaj Srivastava Lucknow से ENT surgeon हूँ। संभवतः पेशेंट को अगर किसी ने देखा है, alka yagnik जी जो मशहूर म्यूज़िक इंडस्ट्री बॉलीवुड की गायिका हैं, तो हम डायरेक्ट तो नहीं बता सकते कि इनको कौन सी बीमारी है, बट इस तरह के जो लॉस होते हैं उनको हम लोग sudden sensorineural hearing loss कहते हैं। और इनका जो कारण होता है वो कई बार ऑटो इम्यून होता है, कुछ छोटी सी ब्लड सप्लाई कान की नस को चली जाए, जिसको सिंपल भाषा में हम लोग पैरालिसिस कह सकते हैं कान के नस की, और इसको हम लोग अपनी भाषा में sudden sensorineural hearing loss कहते हैं। ये आम तौर पे एक कान को इन्वॉल्व करता है, ये बड़ी अच्छी बात है और थोड़ा सा कॉमन है, ये ऐसा अनकॉमन नहीं है। ये जब हो जाता है तो इसको सबसे पहले तुरंत Doctor को दिखाना होता है, क्योंकि समय इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर पहले दिन और पहले हफ्ते में हम Doctor के पास पहुंच जाते हैं तो ठीक होने की संभावना ज़्यादा है, नहीं तो ये परमानेंट पैरालिसिस हो जाती है और एक तरीके का ये विकलांगता में आ जाता है। तो जब Doctor के पास जाते हैं तो Doctor बहुत सिंपल से टेस्ट करते हैं, सुनने की जांचें हैं, कुछ ब्लड प्रेशर, शुगर वगैरह देखते हैं, और उसके बाद इसमें एक इंट्राटिम्पैनिक ड्रग पड़ती है। इंट्राटिम्पैनिक का मतलब होता है कान के पंद्रह पर्दे के अंदर हम लोग दूरबीन से जाते हैं लेज़र से, और उसमें छेद करके दवा डालते हैं। पेशेंट को लगभग एक घंटा रुकना होता है अस्पताल में, कोई ऐसा ऑपरेशन नहीं है ये, और चार या पाँच बार ये दवा डाली जाती है। इससे ठीक होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो सही समय पर सही Doctor सही दवा अगर चलाते हैं तो ठीक होता है। इसके साथ एक और थेरेपी होती है, उसको हम लोग कहते हैं hyperbaric oxygen therapy. अगर पेशेंट को ऑक्सीजन में, जिसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, लगभग 2.4 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और किसी किसी शहरों में ये उपलब्ध है, इसको भी अगर बहुत जल्दी हम लोग यूज़ कर लें पहले दिन, पहले हफ्ते, 10 दिन के दौरान दवाओं के साथ, तो फ़ायदा कई गुना बढ़ जाता है। नहीं तो अगर एक बार ये हाथ से गया तो ये परमानेंट पैरालिसिस होती है। दूसरी बात जो आपने कही बिल्कुल सही है, जो तेज़ म्यूज़िक आजकल का ट्रेंड है, लोग सुनते हैं, खासकर जो ईयरफोन से सुनते हैं, इस तरह का लॉस जो है वो कई बार दोनों कान को इन्वॉल्व करता है करता है। इसको भी हम लोग सडन सेंसरी न्यूरल लॉस कहते हैं, सडन तो नहीं। इसका भी इलाज संभव है, लेकिन सबसे पहले हमको बचाव करना है, इलाज बाद में आता है।
तो यकीनन alka yagnik मशहूर सिंगर अगर अपनी इस बीमारी में hyperbaric oxygen therapy लेती हैं तो उन्हें इस बीमारी में काफी हद तक राहत मिल सकती है और उनका हियरिंग लॉस भी काफी हद तक कम हो सकता है। यह कहना है लखनऊ के मशहूर ENT surgeon Dr. Pankaj Srivastava का। उनका कहना है कि इस तरह की बीमारी में यह थेरेपी काफी हद तक कारगर साबित होती है। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।